Hello teachers, welcome to Karan sir InfoTech. आज की हमारी वीडियो है IntraHaryana से Login करके पीपीपी का जो डाटा हमें मिला है उसको हम वेरीफाई कैसे कर सकते हैं। तो जिनको अभी IntraHaryana पे Login नहीं करना आ रहा है तो सबसे पहले आप गूगल के अंदर IntraHaryana लिख लें और सर्च कर लें। जैसे ही सर्च करेंगे तो ये एक लिंक आएगा intra H R Y dot G O V dot in, इस पर क्लिक करें। जैसे इस पर क्लिक करेंगे ये साइट लोड होने लग जाएगी। अभी ये साइट जो है वो नहीं चल रही है, किसी किसी टाइम पे साइट नहीं चलती। जब ये साइट चलने लग जाएगी उस टाइम आपको यहाँ पर Login करना है। Login करने के लिए आप अपना फ़ोन नंबर और पासवर्ड डाल सकते हैं, और अगर पासवर्ड नहीं मिल रहा है तो फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं। यहाँ से Login करने के बाद आपको IntraHaryana के अंदर एक इस तरह का देखिए ये जो साइट है यहाँ पर साइट ओपन हो चुकी है। यहाँ पर आपको अपना आईडी और पासवर्ड डालना है, ठीक है ना। ये है आपका Login वाला सेक्शन। तो यहाँ पर आईडी, पासवर्ड और कैप्चा तीनों चीज़ें यहाँ पर डालनी है। जैसे ही इसमें आप डाल दोगे आईडी, पासवर्ड और कैप्चा 62325, तो आईडी डली हुई है, पासवर्ड मैंने डाला हुआ है और कैप्चा मैंने डाल दिया। Login पे क्लिक करते हैं। जैसे ही Login पे क्लिक करेंगे ये हमारी साइट जो है हमारी पर्सनल आईडी पे Login हो जाएगी IntraHaryana की। अब आप इस साइड में आए, इधर लेफ़्ट साइड में, और लेफ़्ट साइड में सबसे नीचे जाएं, यहाँ पर आपको दिखेगा PPP Data Verification, इस पर आप क्लिक करें। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे हमें ये साइट एक दूसरी साइट के ऊपर डाइवर्ट कर देगी। अभी वो साइट जो है वो लोड हो रही है, देख सकते हैं आप लोडिंग हो रही है। कुछ देर वेट करते हैं इसका। देखिए साइट लोड हो चुकी है। यहाँ पर लिखा आ गया है PPP Data Verification, Haryana सरकार, गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा। और यहाँ पर आप देखिए आपको आ, ये तीन जो है इसमें ऑप्शन नज़र आएंगे, home, tag data and account. इसमें से जब आप होम पे क्लिक करेंगे, होम पे क्लिक करने पे ये ये दिखाएगा कि ये आईडी किसकी Login हुई है, you are login as Karan. तो यहाँ पर जो भी टीचर की आईडी से ये Login हुआ है उनका नाम दिखाएगा। आफ्टर that यहाँ पर है टैग डाटा। यहाँ पर तीन तरह के डाटा टैग करने हैं, एक है स्टेटस टैगिंग, एक है आधार टैगिंग और एक है डीओबी टैगिंग, ठीक है। और इससे नेक्स्ट वाले में है अकाउंट, यहाँ से आप साइन आउट कर सकते हैं। तो मेन काम है डाटा जो हमने टैग करना है उसके अंदर। अब देखो यहाँ पर तीन तरह का काम है। पहला है स्टेटस टैगिंग। तो अगर किसी को स्टेटस टैगिंग का काम मिला है तो वो यहाँ पर क्लिक कर सकता है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर फैमिली आईडी डालेगा। अगर पूरे विलेज का रिकॉर्ड चाहिए तो गेट रिकॉर्ड पे जाएगा। साइट थोड़ी स्लो चल रही है, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है। देखिए यहाँ पर, और जैसे जैसे फर्स्ट फैमिली आईडी है, यहाँ पर आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको क्या चीज़ की स्टेटस टैगिंग का मतलब है कि जो ये मोनित मेहता है, और फादर इनके हैं अजय कुमार मेहता और मदर हैं मीनाक्षी रानी। तो मतलब स्टेटस टैगिंग का मतलब है कि अभी ये क्या कर रहे हैं, तो कोई भी एक चीज़ इसमें से आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। अभी एग्रीकल्चर लेबर है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, तो वो चीज़ सेलेक्ट करने के बाद फर्दर आप इसमें आगे प्रोसीड करेंगे, ठीक है ना। तो जो भी है इसको यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप इसको कंफर्म करने और कुछ नहीं करना है, ठीक है। अगर ये सच में ये काम कर रहे हैं तो, तो इसके लिए आपको पहले वेरिफिकेशन करनी पड़ेगी। आपको इनके आस पड़ोस से या इनसे खुद से पूछना पड़ेगा कि ये क्या काम करते हैं। तो ये तो हुई हमारी स्टेटस टैगिंग। सेकंड हमारे पास है आधार टैगिंग। तो आधार टैगिंग के अंदर साइट अभी लोड हो रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आधार टैगिंग के अंदर कुछ नाम दिए हुए हैं, रजिस्ट्रेशन आईडी दी हुई है और टैग आधार, टैग आधार पे क्लिक करके यहाँ पर इनका आधार नंबर डालना है जो भी ये पर्सन है। तो ये एक दूसरा काम है Aadhaar tagging. Third one is the DOB tagging. तो डीओबी टैगिंग पे क्लिक करेंगे। डीओबी टैगिंग पे क्लिक करने के बाद कुछ नाम आ गए हैं आपके पास। जो भी नाम आपको मिले हैं, मे बी आपको कुछ ना कुछ आपके हिस्से में वर्क दिया होगा बीस पच्चीस तीस बच्चों का। तो यहाँ पर जैसे फर्स्ट नेम दिखाई दे रहा है, फैमिली आईडी है, ये बच्चे का नाम है, फादर नेम, मदर नेम और ये उनका एड्रेस है, फ़ोन नंबर है। तो फ़ोन नंबर करके आप कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, जो भी आप बर्थ सर्टिफिकेट उनका मंगाएंगे, जो भी इनकी बर्थ डेट होगी उस बर्थ डेट को आप यहाँ पर चूज़ करेंगे। मान लेते हैं फर्स्ट जनवरी है। तो यहाँ देखिए जैसे ये खुलेगा आपको यहाँ पर भावेश शर्मा फैमिली आईडी है, एड्रेस है और ये डेट ऑफ बर्थ जो आपने अभी डाली है। उसके बाद सेलेक्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो सेलेक्ट डॉक्यूमेंट में आपके दो ऑप्शन है आपके पास। एक तो है बर्थ सर्टिफिकेट आप अपलोड कर सकते हैं इसका, बर्थ सर्टिफिकेट की स्कैन कॉपी या एसएलसी की स्कैन कॉपी। तो जो भी है आप कोशिश करें बर्थ सर्टिफिकेट मंगवाएं। बर्थ सर्टिफिकेट लेने के बाद आप यहाँ पर बर्थ सर्टिफिकेट को चूज़ करेंगे।
यहाँ पर आप जो फ़ाइल चूज़ कर सकते हैं बर्थ सर्टिफिकेट के लिए, चाहे पीडीएफ भी चूज़ कर सकते हैं या जेपीजी भी चूज़ कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी आप चूज़ कर सकते हैं। दूसरा साइज़ के लिए आप साइज़ यहाँ पर 512 केबी से कम रखना है। 512 केबी तक हम यहाँ पर कोई भी पीडीएफ या जेपीजी दोनों में से कुछ भी हम अपलोड कर सकते हैं। यहाँ चूज़ करने के बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे एंड आफ्टर दैट जो है वो कन्फर्म पे क्लिक करेंगे, रिकॉर्ड जो है वो इसका सेव हो जाएगा और यहाँ आपका काम पूरा हो जाएगा। तो ये वो काम है जो टीचर्स को मिला है PPP Data Verification का। तो अगेन मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले आपको IntraHaryana पे जाना है। IntraHaryana पे Login करने के बाद आपको जाना है PPP Data Verification। PPP Data Verification में जाने के बाद आपको एक नया पोर्टल, आपके सामने एक नया पोर्टल ओपन हो जाएगा PPP Data Verification, जो ऑटोमेटिक Login होगा। यहाँ पर आपको जाना है टैग डाटा में। टैग डाटा में जो भी आपको काम मिला है, स्टेटस टैगिंग में स्टेटस टैगिंग करनी है। आ, हो सकता है कि स्टेटस टैगिंग में आपको किसी बच्चे का अगर स्टूडेंट चूज़ करते हो तो उसका S R number, Aadhaar number, sorry Aadhaar number नहीं, एडमिशन नंबर, उसका स्कूल, ये सब इसमें लिखना होगा। कोई बच्चा कॉलेज में पढ़ रहा है तो कॉलेज का नाम, कॉलेज का रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है ना, और किस क्लास में पढ़ रहा है, ये सब डाटा इसमें डालना होगा। आधार वाले में आधार नंबर डालना है और डेट ऑफ बर्थ वाले में बर्थ डेट डालनी है और साथ साथ उसका सर्टिफिकेट अपलोड करना है। तो ये काम था। Thank you very much.